एक बार की बात है, एक गोपी यमुना जी के आधे आधे जल में तपस्या कर रही थी। नारद जी आकाश मार्ग से जा रहे थे, वहां देखी ये गोपी तपस्या क्यों कर रही है। मन में आई स्वयं श्री कृष्ण, स्वयं गोविंद या ब्रज में साक्षात विराजमान है, तो ये गोपी कौन को पाने के लिए तपस्या कर रही है। नारद जी से रही नहीं गई, वे चुपचाप आए, देवी जल में थी, उनको उठा, अरे गोपी तू कौन को पाने के लिए तपस्या कर रही है? गोपी कहने लगी, नारद जी अच्छो भयो आप आ गए, मैं काई को पाने के लिए तपस्या ना कर रही। ले फिर मेरे अंदर मन में ना ये नंद को लाला आकर के बस गए है और याने ऐसो घमासान कर दियो है कि मेरे घर में ये लड़ाई करवावे लग गए है। मैं तो ये प्रार्थना कर रही हूं कोई कोई पे उपाय हो तो या नंद के लाला को मेरे हृदय से बाहर निकाल। नारद जी बड़े प्रसन्न हुए, मनी मन सोचवे लग रहे कि बड़े बड़े ऋषि मुनि न जाने कितने वर्षों तक तपस्या करते हैं, तब जाकर के स्वयं सच्चिदानंद आनंद घन नारायण दो पल के लिए उनको दर्शन देने के लिए आते हैं। और ये गोपी जिसके हृदय में ठाकुर जी स्वयं साक्षात विराजमान हैं, और गोपी चाह रही कि ठाकुर जी हमको छोड़ करके चले जाएं। क्यों नहीं गोपी, ऐसा का है गो जो तू ठाकुर जी को अपने हृदय से निकालना चाहे? गोपी कहने लगी, नारद जी सही सही बताऊं, आज सवेरे जैसे ही मैं उठी, जैसे ही गैया काड़वे को गई और गैया काड़ने लगी, मैंने बाल्टी गैया के नीचे रखी और दूध काड़वे लगी। ज्यों तो दूध काड़ रही, इतने में ये कन्हैया आगो बोलवे लगो, अरे काकी सुबह सुबह मैं गैया चरावे निकल गयो, मेरी मैया ने मोकू खावे के ताई कछु ना दियो, आज बड़ी भूख लग रही है, तेरी आज्ञा हो तो तेरी गैया को दूध मैं पी लूं। और काकी जो गोपी हैं वे तो ठाकुर जी के अनन्य भक्त हैं। अरे कन्हैया ये गैया तो ही को तो दूध दे रही है। बाल्टी हटा करके ठाकुर जी को नीचे बिठा दी और ठाकुर जी के मुख में ही गैया धोवे लग गई। ठाकुर जी के मुख में ही सीधे गैया को दूध देने। बहुत देर है गई, गोपी दूध काटती रही। इतने में वह गोपी की सास आ गई। जो सास बाहर आई, बाने देखी, अरे जे का कर रही है, सबरो दूध तूने धरती में फैला दियो। और एकदम से गोपी की आंख खुली तो देखे वास्तव में सबरो दूध जो है धरती में फैल गयो। क्यों री, बाल्टी तो तूने अलग रख रखी है और दूध तू धरती में काट रही है, क्या चाह रही है हमारे घर पर ने का धन आतो जो गोधन के बदले वो भी ना आए।
गोपी कहने लगी, अरे सासू माँ सही सही बताऊं, वह नंद को लाला आयो, कहवे लगो मोए भूख लग रही तो मैंने बाल्टी हटा करके बाकू नीचे बैठा दियो, और मैं तो वाके दर्शन करते करते ऐसो ध्यान मग्न हो तो मैं तो खो ही गई। मोए ना मालूम पड़ी कि कब वो चले गो, कब सबरो दूध जो है धरती में बह गयो। चल एक काम कर, दोपहरी है रही है, जाकर के भोजन की तैयारी कर ले, थोड़ी देर में ये आते होंगे खेत से, सब लोग आएंगे तो भोजन प्रसाद ही करेंगे। जा जा चौका में जा, रसोई में जा और जल्दी से भोजन की तैयारी कर ले। गोपी गई रसोई में भोजन की तैयारी करवे लगी। जो तैयारी कर रही, इतने में जाने जाने की ठाकुर जी आ गए हैं और कह रहे हैं, काकी मेरे चक्कर में तेरी सास ने तो ये बहुत डांटो। बोले हाँ कन्हैया, देख तू चलो जाए यहाँ से, वरना फिर आ जाएगी वो और फिर मुझे डांटेगी। नाना तू चिंता मत कर, या बार मैं तो डांट ना खान दूं। अच्छा, दोनों ऐसे ही वार्तालाप करवे लगे। यहाँ सास के मन में आई, देखूं तो सही समय बहुत है गयो, जाकर के देखूं तो सही कितनी तैयारी कर ली। जो ये सास अंदर गई तो देखी गोपी आपस में बड़बड़ावे हुए लग रही है, बोली जा रही है और काम कछु करना रही है। क्यों री, अब पागल भी है गई है का, जो आपस में वार्तालाप कर रही है, अपने आप से ही बतला रही है। आज भोजन में देरी भई, मैं तो कह दूंगी कि या के चक्कर में आपकी बहू जो है जो पागल है गई है, जाए पागल खाने ले जाओ, ये आपस में अपने आप से ही बात करती रहे। चल घर में पीवे को पानी ना आए, जल्दी जा यमुना जी, वहां से घड़ा भर करके ले आ। अब सासू माँ की डांट खाती खाती ये यमुना जी को चली गई। जो गगरिया लेकर के यमुना जी के घाट पे पधारी, यान यमुना जल भरो, और यमुना जल भरते ही गगरिया बहुत भारी है गई, यहाँ पे उठी ना। ये प्रयास कर रही कि जैसे तैसे ये गगरिया उठ जाए, ये घड़ा उठ जाए, किंतु यहाँ पे उठे ही ना। इतने में ठाकुर जी वंशी बजाते हुए आ गए। अरे कन्हैया तू अच्छो आ गयो, देख ये मुंह पे उठना रही है, नहीं थोड़ा सा सहारो लगाइयो, या उठा करके मेरे माथे पे रख दे। और बा ने जो सहारो लगा करके उठाई, इतने में गगरिया को वजन भयो भारी और गगरिया वहीं की वहीं फूट गई। तब जाकर के होश आयो, ये तो मैं मन में ही कल्पना कर रही कि ये ठाकुर जी जो है मेरे सामने आ गए हैं और मेरे हाथ लगवा रहे हैं या घड़ा को मेरे सर पे रखवा रहे हैं। अब तो मैं घर लौट के गई तो मेरी मैया जो है मुझे घर से ही बाहर निकाल देगी। या मारे या से बढ़िया तो यही है कि या यमुना जी में ही बैठ जाऊं और तप करवे बैठ जाऊं कि ये कन्हैया मेरे ध्यान से निकल जाए। ठाकुर जी की कथा सुनने का प्रभाव ऐसा होता है कि हम चाह कर के भी ठाकुर जी को अपने हृदय से बाहर नहीं निकाल सकते। एक बार हमारे हृदय में आकर के विराजमान हो गए, फिर वे कभी भी कहीं भी नहीं जा सकते। बोलो कृष्ण कन्हैया लाल की।
लाल की जय।